आप सभी ने पारस पत्थर के बारे में सुना यह होगा। पारस पत्थर एक ऐसा पत्थर है जिसके इस पर से लोहे की बस्तू शन बन में सोने में बदल जाती है। पारस पत्थर का जिप पुराणे ग्रंतों और लोकताओं में भी मिलता है। पारस पत्थर के समन में अनेको किसे कहानिया समाज में प्रचलित हैं कई लोग ये दावा करते हैं कि उन्होंने पारस पत्थर को देखा है पारस पत्थर के प्रसिधी और लोगों में इसके होने को लेकर इतना विश्वास है कि भारत में कई ऐसे स्थान है जो पारस पत्थर के नाम से जाने जाते हैं कुछ लोगों के आज भी नाम पारस होते हैं कुछ लोगों का मानना है कि टिटहरी पक्षी के अंडे बहुत ही कठोर होते हैं बाके पक्षियों की तरह उसके बच्चे बाहर नहीं निकलते अपने बच्चों को बाहर निकालने के लिए टिटहरी पक्षी पारस पत्थर की खोच करती है और अपने अंडों को इसी पत्थर से फोड़ कर अपने बच्चों को बाहर निकालती है सास्तरों की कहानिया बताते हैं कि हिमाल्य के जंगलों में बड़ी असानी से पारस पत्थर मिल जाता है बस कोई बैक्ती उसकी पहचान करना जानता हो कहानियों के अंदर जिकर आता है कि कई संथ पारस पत्थर को खोच कर लाते थे और अपने भक्तों को दे देते थे यह पारस पत्थर हिमाल्य के आसपास ही पाय जाता है हिमाल्य के साधू संथ ही जानते हैं कि पारस पत्थर को कैसे ढूंडा जाए ऐसा भी कहा जाता है कि प्राचिन भारते रसायन कार रहे नागा आजुन ने पारे को सोने में बदलने की तरकीप विक्सिप की थी उन्होंने ही पारस पत्तर को बनाया था हाला कि जारखंड के गिरिहिट इलाके के पारस नाज जंगल में आज भी लोग पारस मड़ी की खोच करते रहते हैं भुपाल के पास एक किला है ये किला भुपाल से 50 किलो मेटर दूर एक पहाड़ी की चोटी पर बना हुआ है इस किले का नाम है रायसेन का किला कहते हैं कि इस किले के अंदर पारस पत्तर मौजूद है उस पारस पत्थर को राजा से लेने के लिए यहां कई यूद हुए ऐसा ही एक यूद राजा रायसेन ने लड़ा वो यूद में हार गए अब वो पत्थर किसी और के हाथ में ना चला जाए इसलिए उन्होंने उसको किले के अंदर ही तलाब में फैक दिया आखिर में यूदि के दोरानी राजा की पृत्थि हो गई मैने से पहले उन्होंने पारस पत्थर के बारे में किसी को नहीं बताया उनकी मृत्य के बाद ये किला विरान हो गया इसके बावजूद उस पारस पत्थर को ढूणने उस किले में बहुत से लोग गए ऐसा भी कहा जाता है कि जो भी किले में पत्थर ढूनने जाता है उसका मांसिक संतूलन भी गड़ जाता है इसके पीछी का कारण बताया गया है कि उस पत्थर की रखवाली जिन करते हैं यही वज़ा है कि उसको ढूनने के लिए जाने वाला हर इंसान मांसिक संतूलन खो देता है कहते हैं अब इस काम के लिए सिर्फ तांत्री को की ही मदद ली जा सकती है। दिन में इस किले को लोगों के लिए खोल दिया जाता है। दिन में यहां लोग घूमने के लिए आते हैं, वही रात होते ही यहां खुदाई का काम सुरू हो जाता है। इस खुदाई की बात का सबूद किले में अगले दिन बड़े बड़े गड़े देखने को मिलते हैं। फिलाल यहां पार्स पत्थर और जिन के बारे में अभी तक कोई सबूद नहीं मिला है। पुरा तब विवाग अभी इस मामले में खोज कर रहा है। आज तक इस रहसे को कोई नहीं जान पाया और जिसने जाना वह इस दुन्या में नहीं है। परंतु कहते हैं कि पार्स पत्थर की खोज अब तक जारी है। एटोमिक रचना की मानी जाये तो कोई ऐसा पत्थर नहीं होता जो लोहे को सोना बना दे। ये काले रंग का सुगंदित पत्थर है तथा ये दुर्भल होता है। ये पत्थर बहुत ही बहुमुल्य होता है। इसके होने से सकारतमक उर्जा में व्रिद्धी होती है। नकरातमक उर्जा में कमी होती है। यह पत्थर जहां हो वहां किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती। किव दंतित के अनुसार तेलवी सती में बैगानिक और दर्शनिक अलवट मगनूस ने पारस पत्थर की खोच की थी। इस वीडियो में पारस पत्थर से संबंदित पारस पत्थर के रह्स्यों के बारे में बताया गया है।